तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और फाइनली आज से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है टेंथ क्लास के उर्दू का मोस्ट इम्पॉर्टेंट 300 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज़, जिसका ये पार्ट वन का वीडियो है, जिसमें हम लोग 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। और इस तरह आप लोग को पार्ट टू, पार्ट थ्री करके वीडियो मिलता रहेगा और हर वीडियो में मैं आप लोगों को 20-20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी और इस तरह हम लोग पूरे 300 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, क्योंकि 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये सीरीज़ है, ठीक। और इस सीरीज़ के एक भी वीडियो को आप लोग को मिस नहीं करना है। प्रत्येक वीडियो आप लोग के लिए अमृत के समान है, अमृत के मतलब जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा की किताब से बन सकता है ना, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसी सीरीज़ में आ जाएगा। मतलब ऑब्जेक्टिव के लिए आप लोग को कहीं भागने, कहीं दौड़ने और कहीं गिड़गिड़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग को इसी सीरीज़ में मिल जाएगा, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा नहीं। और इस सीरीज़ के सभी वीडियो को देख लेने के बाद ना आप लोग जाएंगे ना सेंटर पर एग्ज़ाम देने के लिए, तब आप लोग मुझको याद कीजिएगा कि वाकई में मैं क्या बोली थी। मैं गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ कि आप लोग का एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा नहीं, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग बना कर आएंगे, ठीक है। क्योंकि पिछले सेशन में भी मैं ऐसा ही बोली थी और जितना भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी उसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से ही बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था। इसीलिए मैं आप लोगों से बोल रही हूँ कि ये सीरीज़ जो है ना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी सीरीज़ के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, ये गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ। और इसीलिए आप लोग इस सीरीज़ के प्रत्येक पार्ट में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लेना है, ताकि आप लोग एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छोड़ कर ना आए, ठीक। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये पार्ट वन है जिसमें हम लोग बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। और हाँ, याद रहे ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है लेकिन मैं ऑप्शन नहीं डाली हूँ, ऑप्शन हटा दी हूँ। जो चार ऑप्शन रहता है ना उसमें से तीन ऑप्शन हटा दी हूँ, जो सही आंसर है ना, सही ऑप्शन उसको मैं डाल दी हूँ, जिसको आप लोग को याद कर लेना है। चाहे ऑप्शन में कुछ भी दिया रहे, सही जवाब वही होगा जो मैं आप लोग को बताऊँगी, ठीक। तो क्वेश्चन है और आंसर है, फिर क्वेश्चन है, फिर उसका सही आंसर यानी कि सही ऑप्शन है, जिसको आप लोग को प्रत्येक क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना है, समझ लेना है और उसका आंसर याद कर लेना है, ठीक। तो चलिए, हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए class tenth Urdu objective questions लिखा है, जो कि ये पार्ट वन का वीडियो है, ठीक। तो सबसे पहला सवाल है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तीस। अब देखिए ऑप्शन में दिया रहेगा उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतालीस, तो सही जवाब क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ अड़तीस में शबनम कमाली पैदा हुए थे, ठीक है। तो जो ऑप्शन में उन्नीस सौ अड़तीस दिया रहेगा उसको आप लोग को टिक कर देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए दूसरा सवाल है कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है, यानी कि शबनम कमाली का रियल नेम, तो वो है मुस्तफ़ा रज़ा। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को मुस्तफ़ा रज़ा दिखाई दे उसको आप लोग को टिक कर देना है। शबनम कमाली का रियल नेम है मुस्तफ़ा रज़ा।
आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि शबनम कमाली की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी सीतामढ़ी ज़िला में, ठीक है। तो सीतामढ़ी ज़िला जिस भी ऑप्शन में दिया रहेगा उस ऑप्शन को आप लोग को टिक कर देना है। अब हो सकता है कि सीतामढ़ी ना देकर पोखरेरा दिया रहे, क्योंकि शबनम कमाली की पैदाइश सीतामढ़ी ज़िला के पोखरेरा गांव में हुई थी, ठीक। तो सीतामढ़ी अगर ना देकर पोखरेरा दिया रहता है ऑप्शन में तो आप लोग को पोखरेरा टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, चार नंबर सवाल है कि कायनात की तख्लीक किसने की? तो ये तो आप लोगों को भी मना पता होगा कि कायनात की तख्लीक पूरी दुनिया और आखिरत को किसने बनाया है? खुदा ने बनाया है, ठीक। तो कायनात की तख कायनात की तख्लीक किसने की? खुदा ने की। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। पाँच नंबर सवाल है कि शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है? यानी कि शबनम कमाली अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा नाम यूज़ करते हैं? तो वो है शबनम। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को शबनम दिखाई दे उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्स है कि शबनम कमाली का ताल्लुक़ किस रियासत से है? तो वो बिहार रियासत से है। शबनम कमाली का ताल्लुक़ जो है ना वो बिहार से है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल है कि सोहेल अज़ीम आबादी, सोहेल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो उनका नाम था सैयद मुजीबुर रहमान। ये जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे उसको सही टिक करके आप लोग को चले आना है। सैयद मुजीबुर रहमान, ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, ये वीवीआई है क्वेश्चन, ये कितना बार पूछा गया आप लोग एग्जाम में कि सोहेल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो वो था सैयद मुजीबुर रहमान। आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर सवाल है कि सोहेल अज़ीम आबादी का तखल्लुस क्या था? तो इनका तखल्लुस था सोहेल, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो था सोहेल, ठीक। आगे बढ़ते हैं, नाइन नंबर सवाल है कि सोहेल अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए? तो ऑप्शन में आप लोगों को दिया रहेगा पटना, तो उसको टिक कर देना है। सोहेल अज़ीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं, दस नंबर सवाल है कि सोहेल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या था? सोहेल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमू यानी कि पहला कहानी का किताब का क्या नाम था? तो उसका नाम था चार चेहरे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई आप बोल सकते हैं, ये आप लोग के एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तो इसको याद रख लेना है। सोहेल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमू यानी कि कहानी का किताब का नाम है चार चेहरे। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर सवाल है कि सोहेल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुई थी। ये भी पूछा जा चुका है आप लोग के एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि सोहेल अज़ीम आबादी यानी कि सोहेल साहब का आबाई वतन क्या है? तो वो है पटना, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि सोहेल अज़ीम आबादी की इब्तदाई तालीम किस मदरसे में हुई थी? तो ये जो है ना सोहेल अज़ीम आबादी की तालीम और तरबियत एक मुअल्लिम के सरपरस्ती में हुई थी। तो ऑप्शन में आप लोगों का दिया रहेगा मुअल्लिम, तो उसको टिक कर देना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कितने साल की उम्र में सोहेल साहब यानी कि सोहेल अज़ीम आबादी के वालिदा का इंतकाल हो गया, मौत हो गई? तो एक साल की उम्र में। सोहेल अज़ीम आबादी अभी एक ही साल के थे तभी उनकी वालिदा यानी कि उनकी माँ का इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं, सोहेल अज़ीम आबादी कहाँ मुलाजमत के लिए गए थे? तो ऑल इंडिया रेडियो में उनका मुलाजमत यानी कि जॉब हुआ था। सोहेल अज़ीम सुहैल अज़ीम आबादी जो है ना वो मुलाजमत किए थे ऑल इंडिया रेडियो में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 कि सुहैल अज़ीम आबादी का पहला मजमुआ चार चेहरे कब शाये हुआ? वो शाये हुआ था आज़ादी के बाद। ऑप्शन में दिया रहेगा, उसको टिक कर देना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सुहैल अज़ीम आबादी के एक नावल का नाम क्या है? तो सुहैल अज़ीम आबादी के एक नावल का नाम है बेजड़ के पौधे। क्वेश्चन नंबर 18 है कि सुहैल अज़ीम आबादी के अफसानवी मजमुओं की तादाद कितनी है? यही आप लोगों को बताना है कि सुहैल अज़ीम आबादी के अफसानवी मजमू यानी कि कहानी का किताब कितना, मतलब सुहैल अज़ीम आबादी कितना कहानी का किताब लिखे थे? तो वो लिखे थे टोटल लिखे थे 125 लिखे थे। ठीक, 125 ठो सुहैल अज़ीम आबादी अफसानवी मजमू यानी कि कहानी का किताब लिखे थे। तो हो सकता है कि आप लोग एग्ज़ाम में पूछ दे, तो याद रखना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 कि सुहैल साहब का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हुआ था 1980 ईस्वी में। लास्ट सवाल है सवाल नंबर 20 कि सुहैल अज़ीम आबादी किस अखबार का इजरा किए? तो उस अखबार का नाम था साथी। ये हो गया आप लोग का सही जवाब। तो ये था पार्ट वन का 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और इसी तरह आप लोग को पार्ट टू पार्ट थ्री भी मिलता रहेगा जिसमें हम लोग बीस बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। ठीक, तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदार, आप लोग के जितने भी आस पड़ोस के लोग हैं, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, चारों तरफ शेयर कर दे। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।